दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे genetically modified mustard D M H eleven के बारे में, हाइब्रिड मस्टर्ड कैसे डेवलप किया गया है इसको हम समझेंगे। तो वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके अपनी फीडबैक दे सकते हो और इस वीडियो को अपने तक ही नहीं, अपने दोस्तों में भी इसको शेयर करना। जो ट्रांसजेनिक हाइब्रिड मस्टर्ड है डी एम एच इलेवन, इसको अप्रूवल जो मिली है अभी by genetic engineering appraisal committee के द्वारा, जिसके द्वारा फील्ड ट्रायल हम कर सकते हैं और सीड प्रोडक्शन कर सकते हैं, जिसमें हम डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं कि इसका क्या इफेक्ट है एनी, चाहे वो हनी बी पे या इसका पॉलिनेटर इंसेक्ट, जो भी पॉलिनेटिंग इंसेक्ट है उन पे क्या इफेक्ट है, इसका फील्ड ट्रायल किया जा सकता है। तो दोस्तों, पहली बात हम बात कर लें एग्जैक्टली हाइब्रिड होता क्या है। जैसे मैं बता दूं आपको, अमूमन आपको पता होना चाहिए कि हाइब्रिडेशन क्या है। इसमें दो जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट वैरायटीज़ हम लेते हैं और उनका हम क्रॉसिंग कराते हैं, और जो फर्स्ट जनरेशन होती है, जो offspring from this such parents से मिलता है, उसको हम हाइब्रिड बोलते हैं। और इसका जनरली होता क्या कि दोनों पेरेंट्स से अगर कंपेयर करें तो इसका यील्ड जो होगा आपको वो हायर होगा। तो इसको एफ वन जनरेशन, जो फर्स्ट जनरेशन है एफ वन जिसको बोलते हैं, उसी को हम हाइब्रिड बोलते हैं। बट अगर हम ये देखें मस्टर्ड में हाइब्रिड निकालना, तो ये यहाँ पर थोड़ी टफ है, क्योंकि इसमें था क्या कि देखोगे इसमें बहुत जो फीमेल पार्ट है और मेल पार्ट है, आपको एक ही फ्लावर पे हो जाने की वजह से इसमें सेल्फ पॉलिनेशन हो जाता है, ठीक। तो जो सेल्फ पॉलिनेटिंग अगर कोई क्रॉप है तो उसमें इसके वजह से क्या है, हाइब्रिड डेवलप करना टफ है, क्योंकि डेफिनेटली आपको जो एग होगा प्लांट का वो किसी दूसरे पॉलन के द्वारा फर्टिलाइज नहीं हो पाएगा, तो जिससे कि हाइब्रिड डेवलप कर, कर पाना आसान नहीं है। तो अब यहाँ पर हम बात करें कैसे हाइब्रिडेशन जो है हमने मस्टर्ड में अचीव किया। वहाँ पर जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया गया। जैसे ये हुआ कहाँ पर, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी का centre for genetic manipulation of for crop plants है, जिसको सी जी एम सी पी बोलते हैं, उन्होंने जो हाइब्रिड मस्टर्ड डेवलप किया डी एम एच इलेवन, इसमें दो एलियन जीन जो हैं वो लिए गए, और कहाँ से, वो सॉइल बैक्टीरियम से, जिसका नाम है बैसिलस अमाइलोलिक्विफेसेंस। इससे दो जीन लिए गए alien, the first is Varanasi और दूसरा वास्टर। और जो बना, जो वाराणसी है, इसको कोड किया गया फॉर ए प्रोटीन, जिसकी वजह से क्या होगा, पॉलिन जो प्रोड्यूस होता है मस्टर्ड में वो क्या होगा, स्ट्राइल हो जाएगा, जिससे कि हमको मेल स्ट्राइल लाइन मिल जाएगी, ठीक है। दूसरा जो वास्टर है, ये क्या है कि जो वाराणसी जीन है उसके एक्शन को ब्लॉक करने के लिए इसको लिया गया। तो अब हम आपसे बता दें, जो वाराणसी जीन है, आपको बता दें जो एक लीडिंग जो इंडियन मस्टर्ड वैरायटी है जिसका नाम वरुणा है, उसमें वाराणसी जीन को डाला गया, जिससे कि वो आपका वो वाराणसी लाइन हमें मिल गई। और जो दूसरा जो बास्टर है उसको हम ईस्ट यूरोपियन अर्ली हीरा टू जो एक म्यूटेंट है उसमें डाला गया। अब ये दोनों क्या है, पेरेंट्स का काम किया और फिर इनका, क्योंकि हमें मेल स्टाइल लाइन मिल गई, अब हमें यहाँ पर दोनों को क्रॉसिंग कराना आसान हो जाएगा। तो अब हमें अब इनको क्रॉसिंग कराए तो हमने ये पाया कि जो उससे वैरायटी निकली जिसका नाम हमने बोला डी एम एच एलेवन, वो हाइब्रिड, उसका 28% जो यील्ड था वो वरुणा जो लीडिंग इंडियन mustard वैरायटीज है उसका हायर था। तो इस तरह से जो पूरा जो इतिहास है वो इस डी एम एच अलेवन जो कि आपकी genetically modified gm mustard है, हाइब्रिड mustard है, उसका है। तो उ-, तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। वीडियो कैसी थी कमेंट करके और लाइक करके बता सकते हो। और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब।